नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने Aadhar card में नेम कैसे करेक्शन कर सकते हैं, फिर पूरा चेंज कर सकते हैं और ऑनलाइन हम घर बैठे कर सकते हैं। इसके लिए कोई कंप्यूटर की ज़रूरत नहीं है। अपने मोबाइल फ़ोन से Aadhar card का नेम करेक्शन कर सकते हैं या फिर नेम पूरा चेंज भी कर सकते हैं। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं, अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। जब भी कोई मैं वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और वीडियो अगर थोड़ा बहुत अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए और कमेंट्स जरूर कीजिए। अगर इसी के बारे में और भी कुछ पूछना चाहते हैं या फिर और कुछ भी एरर आता है आपके सामने तो कमेंट सेक्शन खुला है, कमेंट कीजिए, मैं जरूर रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। तो चलिए आज की वीडियो को देख लेते हैं।
सो Aadhar card में अपना name change करने के लिए फिर करेक्शन करने के लिए सबसे पहले इस वेबसाइट के ऊपर आना है। इसका जो लिंक है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और इस वेबसाइट के ऊपर आने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे सिंपली आपको जाना है लॉगिन में और लॉगिन में क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एंटर आधार नंबर, यहाँ पे कैप्चा कोड डालना है और करना है सेंड ओटीपी। और सेंड ओटीपी करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी रिसीव होगा। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ मेरा जो ओटीपी है eight six one six four eight. और ओटीपी डालने के बाद सिंपली करना है लॉगिन। और लॉगिन करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं माई आधार, नीचे की तरफ है सर्विसेज। तो सर्विसेज है यहाँ पे नीचे की तरफ download Aadhaar, order Aadhaar PVC card, यहाँ पे सिंपली करेंगे अपडेट आधार ऑनलाइन। और क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आता है। यहाँ पे नीचे की तरफ जाएंगे और करेंगे प्रोसीड टू अपडेट आधार। और प्रोसीड टू अपडेट आधार करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं language, name, date of birth, gender, address. तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे नेम, क्योंकि हम नेम करेक्शन या फिर चेंज करने वाले हैं। तो यहाँ पे नेम को सिलेक्ट करके सिंपली करना है प्रोसीड टू अपडेट आधार। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपका जो करंट डिटेल्स है, आपका जो अभी वर्तमान जो नाम है यहाँ पे आपको दिखाई देगा। यहाँ पे नीचे की तरफ आपको जाना है और आप देख सकते हैं डिटेल्स टू बी अपडेट, आपका न्यू नेम क्या है। तो यहाँ पे मेरा जो न्यू नेम है डाल देता हूँ। और न्यू नेम डालने के बाद नीचे की तरफ जाना है। आप देख सकते हैं मैनुअल अपलोड और डीजी लॉकर। आपको एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करना है जिसमें आपका न्यू नेम मेंशन है, ठीक है। तो यहाँ पे आप मैनुअल अपलोड सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट वैलिड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं Aadhaar letter, arms licence, bank passbook, वृद्धाश्रम कार्ड, यहाँ पे काफ़ी सारे आपको मिल जाएगा जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है, कुछ भी आप अपलोड कर सकते हैं। Driving licence, credit card with photo, यहाँ पे नीचे की तरफ आप देख सकते हैं गैजेट नोटिफिकेशन, मैरिज एफिडेविट, यहाँ पे marriage certificate, NRC call letter, यहाँ पे काफ़ी सारे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट है आप सिलेक्ट कीजिए। तो मेरे पास पैन कार्ड है जो न्यू नेम मेंशन है, ठीक है। तो करता हूँ ओके। और ओके करने के बाद सिंपली करना है नेक्स्ट। बट नेक्स्ट करने से पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं View details and upload document यहाँ पे क्लिक करना है और आपका जो डॉक्यूमेंट है आपको सिलेक्ट करना है। कंटिन्यू टू अपलोड और आपका जो फाइल है यहाँ पे अलाउ करना है, अलाउ करना है और यहाँ पे आपको फाइल खोलना है, आपके फ़ोन पर जो फाइल है और यहाँ पे जो पीडीएफ फाइल है यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। और अपलोड करने के बाद सिंपली करना है नेक्स्ट। और नेक्स्ट करने के बाद जो अगला इंटरफेस आएगा आपके सामने प्रीव्यू का ऑप्शन, तो आपका जो न्यू नेम, ओल्ड नेम सारा कुछ डिटेल्स आपके सामने आ जाएगा। आप सही से चेक कर लीजिए, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आपको दिखाएगा वो भी चेक कर लीजिए और यहाँ पे दोनों में आपको टिक मार्क लगाना है। और टिक मार्क लगाने के बाद सिंपली करना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद जो अगला इंटरफेस आएगा पेमेंट का ऑप्शन है। आप देख सकते हैं dear resident you will be charge rupees fifty to process the online update request. यहाँ पे टिक मार्क लगाएंगे और सिंपली करेंगे मेक पेमेंट। और जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाता है आधार अथॉरिटी के पास आपका जो रिक्वेस्ट है चला जाएगा। With in ten to fifteen days अगर आपका सब कुछ सही रहेगा तो करेक्शन हो जाएगा। Aadhar card में न्यू नेम आ जाएगा, ओल्ड जो नेम है हट जाएगा, या फिर नेम का कोई स्पेलिंग भी करेक्शन करना है करेक्शन हो जाएगा with in ten to fifteen days. अगर कोई आपके डॉक्यूमेंट्स में इशू होगा तो रिजेक्ट हो जाएगा। और जो फिफ्टी रुपीज़ है नॉन रिफंडेबल है, अगर आपका रिजेक्ट हो जाता है जो फिफ्टी रुपीज़ है रिफंड आपको नहीं मिलेगा। तो आपको दिखा दिया किस तरीके से आप ऑनलाइन घर बैठे Aadhar card में आपका name change कर सकते हैं, फिर करेक्शन कर सकते हैं।
दोस्तों आपने देख लिया किस तरीके से हम ऑनलाइन घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से Aadhar card का name change कर सकते हैं, फिर करेक्शन कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।